हेलो स्टूडेंट्स बच्चों, आज हम देखेंगे वृक्ष बढ़ाओ, ये चित्र वाचन का सेकेंड पार्ट। यह एक बालगीत है, बहुत ही सुंदर बालगीत है। इस बालगीत में बताया गया है कि हमारे जीवन का आधार पेड़ है। अपने जीवन में पेड़ लगाने से हमारा जीवन हरा भरा होता है, इसलिए पेड़ लगाने चाहिए। पेड़ों का विशेष महत्व है ना हमारे जीवन में, क्योंकि पेड़ से हमें छाया मिलती है, छाँव मिलती है। इनसे हम दवाई, लकड़ी, कागज़ इत्यादि प्राप्त कर सकते हैं। पेड़ हमें बाढ़ से बचाते हैं, प्रदूषण को दूर हटाते हैं। प्रदूषण मतलब पोल्यूशन। तो हमें भी पेड़ लगाने चाहिए, है कि नहीं? तो चलो बच्चों, अभी हम लोग कविता गाते हैं। पौधे चार लगाए, पानी उन्हें पिलाए, उन पर चिड़िया आए, बैठी बैठी गाए। पौधे चार लगाए, फूलों से भर जाए, तितली उन पर आए, उड़े और मंडराए। पौधे चार लगाए, खुशबू से भर जाए, झूम झूम लहराए, मन में सब हर्षाए। देखो बच्चों, इस कविता में कवि ने हमें क्या करने के लिए बताया है? चार पौधे लगाने के लिए बोला है। मतलब हर एक इंसान ने अगर चार चार पौधे लगाए और पौधे की अच्छे से देखभाल की तो धरती पर हरियाली छा जाएगी और ये पौधे बड़े हो जाएंगे। उसका जब भी बड़ा सा पेड़ हो जाएगा तो क्या होगा? उन पर चिड़िया आए, बैठी बैठी गाए। और उन पर बैठने के लिए कौन आएगी? चिड़िया। चिड़िया मतलब स्पैरो। और वो चिड़िया पौधों पर बैठकर चीव चीव करके गाना गाएगी। सेकेंड पैराग्राफ, पौधे चार लगाए, फूलों से भर जाए, तितली उन पर आए, उड़े और मंडराए। बगीचे में चार पौधे लगाए तो वो बगीचा अच्छे से खुशबू वाली फूलों से भर जाएगा, जहाँ पर हरी हरी घास और सुंदर सुंदर फूल होते हैं। वो फूलों पर बैठने के लिए तितलियाँ आएगी। तितलियाँ मतलब बटरफ्लाई, और वो मंडराएगी, मतलब क्या, एक फूल से दूसरे फूल पर मंडराती रहेगी। और रंगी बिरंगी मतलब कलरफुल फूल लगे होते हैं, तो तितलियाँ भंवरे मंडराते रहते हैं ना, तो देखने में वो बहुत अच्छा लगता है वो सीन। लास्ट पैराग्राफ, पौधे चार लगाए खुशबू से भर जाए। चार प्लांट लगाएंगे, पौधे लगाएंगे तो उस पर अच्छे अच्छे सुगंध वाले फूल खिलेंगे। फूलों का सुगंध मतलब स्मेल फैल जाएगा। इससे वातावरण कैसा होगा? प्रसन्न हो जाएगा। हवा के साथ वो पौधे झूम झूम लहराएंगे। यह देखकर सबका मन प्रसन्न हो जाएगा। हर्षाना मतलब प्रसन्न होना। बगीचे में कई तरह के पेड़, पौधे, फल, फूल आदि लगे होते हैं ना, जो हमारे मन को अपने ओर आकर्षित करते हैं, अट्रैक्टिव लगते हैं ना। लेकिन ये सब कभी होगा? हर इंसान ने अगर सोचा कि मुझे चार पौधे लगाने चाहिए, मतलब चार प्लांट लगाने चाहिए तो ही, और उसका अच्छे से देखभाल किया तो। Okay, thank you.